नमस्ते, आज मैं अके साथ सेयर करूंगे टामेटो और पोदीने की चटनी की रेसिपी, उसके लिए मैं लूंगी पहले एक बर्तन, बर्तन में लूंगी में एक कप पानी, पानी जब गरम हो जाये तो मैं इसमें लूंगी दो मीडियम साइच के टामेटो, साथी हम लेंगे इसमें पाच साबुद मिर्च, एक टुकरा अधरब, हाथ से दसकल या छिलीवी लहसुन के पीसे सहे, और इसे धक करम बोईल होने देंगे पाच मिनट तक, टुकरा अधर देंगे, तक टुकरा रिखेंगे, टुमेटो अच्छे से बोईल हो चुके, बाहर निकाल देंगे टमेटो के चिलके में उतार देंगे और इनको मैंने मुटा मुटा कट कर लिया साथ ही इसमें जो भी हमने डाली ती है मिर्च अद्रक के सारा बाहर निकालेंगे और अद्रक के छोटी छोटी कम कट कर लेंगे अब यह सारा मिक्सी ग्रेंडर में डाल देंगे साथ ही हमने लिये पूदीने के पत्ते यह भी हम इसमें एट कर देंगे दो चमाच हमने लिये नमक और इसको अच्छे से ग्रेंड कर लेंगे चटने हमारी तयार है यह चटने आप रोटी के साथ भी ले सकते हैं चावल के साथ बहुत अच्छी लगती है हूह झाल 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 झाल